इजरायल ने लेबनान की राजधानी बेरूत पर एक और बड़ा हमला किया है। इजरायल ने अपने इस हमले में आतंकी संगठन हिजबुल्लाह के मुख्यालय को निशाना बनाया है। बेरूत के दही में किया गया ये हमला जो है, इसमें छह इमारतों को निशाना बनाया गया। आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि कितना बड़ा ये हमला हुआ है, इमारतें किस तरह से यहाँ पर ध्वस्त हो गई हैं, पूरा का पूरा धुएं का गुबार यहाँ पर नजर आ रहा है। इस टारगेटेड हमले में हिजबुल्लाह के दो कमांडर ढेर होने की खबर भी आ रही है। रॉकेट मिसाइल फोर्स का प्रमुख और डेप्यूटी इसमें मारा गया है। हालांकि इजरायल के इस हमले में Hezbollah Chief Hassan Nasrallah के भी मारे जाने की बात सामने आ रही है, लेकिन इसकी पुष्टि ना तो इजरायल ने और ना ही लेबनान या हिजबुल्लाह की तरफ से अभी तक हुई है। हमले में हिजबुल्लाह के हथियार डिपो और सैन्य ठिकानों को निशाना बनाया गया। हिजबुल्लाह मुख्यालय पर हुए इस हमले से कुछ देर पहले ही प्रधानमंत्री benjamin netanyahu ने संयुक्त राष्ट्र को बताया था कि लेबनान के इस आतंकी संगठन हिजबुल्लाह के खिलाफ उनका ये अभियान जारी रहेगा। और इस हमले की तस्वीरें भी अब सामने आ चुकी है, जिसमें ताबड़तोड़ मिसाइलें यहां पर दागी गई हैं। और इस वक्त हमारी सहयोगी Kadambini Sharma हमारे साथ है। इस हमले से जुड़ी पल पल की जानकारी वो हमें दे रही हैं। कादम्बिनी, यहाँ पर लेबनान की राजधानी बेरूत को निशाने पर बनाया गया, उसकी तस्वीरें हम दिखा रहे हैं किस तरीके से इमारतों पर ये हमले हुए हैं, मिसाइलें दागी गई हैं। Hezbollah Chief जो Hassan Nasrallah है, क्या उसके बारे में कोई जानकारी मिल पा रही है जिसको टारगेट किया गया है?
देखिए, जो ये हमला हुआ था, जो हेडक्वार्टर पर, हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर पर हमला किया गया, इसके बारे में तो जरूर बयान दिया है इजरायली सेना ने, लेकिन Hassan Nasrallah टारगेट था ये उन्होंने नहीं कहा है। लेकिन सूत्र बताते हैं कि Hassan Nasrallah के वहां पर होने की बात जो है इजरायली इंटेलिजेंस को पता थी और उनको ये जानकारी मिली थी। उसके अलावा और भी वहां पर कमांडर्स जो थे यहाँ पर हेडक्वार्टर्स में, जो कि रेजिडेंशियल बिल्डिंग के नीचे हेडक्वार्टर्स था, वहां पर मुलाकात कर रहे थे, जिसकी जानकारी इजरायली फोर्सेस को लगी और एक प्रेसिजन अटैक किया गया। कम से कम पांच से छह बिल्डिंग जो है इसमें ध्वस्त हो गई। ये रिहायशी इमारतें थी और ये ध्वस्त हो गई हैं। वहां पर बहुत बड़ा सा क्रेटर बन गया है, जैसा हम तस्वीरों में भी देख सकते हैं। लेकिन छह लोगों के मारे जाने की खबर है, इक्यानवे के घायल होने की खबर है। आशंका ये है कि ये नंबर जो है और ज्यादा हो सकते हैं। लेकिन Hassan Nasrallah को लेकर अभी तक न इजराइल की तरफ से कोई पुष्टि आई है कि क्या हुआ है, न हिजबुल्लाह की तरफ से जो बयान आया है उसमें कुछ भी कहा गया है। बयान जो आया है उसमें ये कहा गया है कि पश्चिमी मीडिया जो बोल रही है वो झूठ बोल रही है, यानी कि जो एग्जैक्ट उनको बताना था कि Hassan Nasrallah की क्या स्थिति है वो उन्होंने नहीं बताया है। लेकिन इस हमले के बाद, जो ये बड़ा हमला कल रात हुआ है, उसके बाद भी इजरायली एयर स्ट्राइक्स जो हैं वो दक्षिण लेबनान में रात भर सुबह तक जारी रही हैं, शनिवार सुबह तक जारी रही हैं। और इसमें हथियार जो डिपो है, जो प्रोडक्शन साइट्स है हथियारों के, इन सब जगहों को हिजबुल्लाह के इजरायली एयरफोर्स ने निशाना बनाया है। इसमें दो जो कमांडर है उनके मारे जाने का ऐलान भी इजरायली सेना ने किया है। ये जो है वो हिजबुल्लाह के रॉकेट और मिसाइल फोर्स के प्रमुख मोहम्मद इस्माइल और डेप्यूटी उनका जो है हुसैन इस्माइल, इन दोनों के मारे जाने की खबर इजराइल की सेना ने दी है।
हम्म।
इस बीच जो जहां पर हमला हुआ है, जो हेडक्वार्टर्स पर हिजबुल्लाह के हमला हुआ है, वहां पर बचाव और राहत का काम चल रहा है। वहां पर फायर ब्रिगेड हो या फिर बाकी जो एम्बुलेंस वगैरह है वहां पर मौजूद हैं। रात भर जो हमले चले हैं उसके उसके बाद कई जगहों पर आग लग गई है, उसे भी देखा जा रहा है। और इन सब के बीच अमेरिका ने ये कहा है, प्रेसिडेंट बाइडेन को इसकी जानकारी दी गई है, उन्होंने कहा है कि उस, उन, वो भी जानकारी उनको मिल रही है, इसके बारे में और जानकारी ले रहे हैं।
जी।
पेंटागन ने साफ कहा है कि अमेरिका को ना पहले जानकारी दी गई थी ना उसका इसमें कोई हाथ है।
जी कादम्बिनी, जिस तरीके से ये हमले हो रहे हैं और इजरायल ने संयुक्त राष्ट्र में जो बयान भी दिया है, आने वाले वक्त में हिजबुल्लाह को खत्म करना एक उसका कहीं ना कहीं मकसद दिख रहा है, तो ये लड़ाई आगे बढ़ती हुई दिख रही है। जाहिर सी बात है लेबनान की तरफ से भी इसका रिएक्शन अब दिखेगा।
देखिए, उस तरफ से, चाहे लेबनान की तरफ से या फिर बाकी जो यमन की तरफ से, हम देख रहे हैं कि किस तरह से वहां से भी हमले करने की कोशिश इजराइल की तरफ की जा रही है, वहां पर इंटरसेप्ट किया जा रहा है, चाहे रॉकेट हो या मिसाइल हो, वो भी लगातार हो रहा है। लेकिन इजराइल ने बेहद साफ कर दिया है कि वो जो युद्ध विराम का, एक टेम्पररी युद्ध विराम का प्रस्ताव अमेरिका और बाकी कुछ देशों ने दिया था हिजबुल्लाह के साथ, वो उसको मानने को तैयार नहीं है। यहाँ पर साफ ये है कि जिस तरह से उन्होंने खलबली मचा दी है हिजबुल्लाह के पूरे रैंक्स में, जो पेजर वॉकी टॉकी जो ब्लास्ट हुए थे उसके बाद संचार व्यवस्था उनकी अफेक्टेड हो गई। अब पेजर्स वॉकी टॉकी यूज नहीं कर रहे हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो है वो शक की नजर से देखा जा रहा है।
जी।
तो ऐसे में इस स्थिति का फायदा जो है ज्यादा से ज्यादा इजराइल लेना चाहता है ताकि हिजबुल्लाह पर एक निश्चित जीत वो दर्ज कर सके।
जी कादम्बिनी, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए आपका। तो यहाँ पर कादम्बिनी बता रहे हैं कि किस तरीके से ये आ, हमले यहाँ पर किए गए हैं। आने वाले वक्त में तनावपूर्ण स्थिति साफ तौर पर यहाँ पर नजर आ रही है।